36 गड के ग्राम बहेरा टोली में करीब 7 वर्ष पूर्व 5 नाबालिक सहित 9 लोगों की टांगी से मार कर हत्या करने वाले आरोपित को उम्र कैद की सजा सुनाई गई है आपको बता दे कि रामा नुजगंज जिला सत्र न्यायाल्य के न्याय धीश शैलेश अच्छियूत पट वर्धन की अदालत ने आजीवन कारावास की सजा सुनाई है बताय जा रहा है कि 35 वर्ष ये ग्रामीन पांडू राम नगरिया हमेशा गुस्से में रहता था तीन मार्च 2013 को उसने पत्नी और बच्चे के साथ मारपीट की थी इसके कारण पत्नी अपने बच्चे को लेकर माईके चली गई घटना दिवस 4 अप्रेल 2013 को आरोपित पांडू राम घर पर अकेला था अचानक वह घर से अपने हाथ में टांगी लेकर बाहर निकला उसके सामने जो भी आता उसे मारता चला गया इस समय घर के बाहर पडोस की मच्की बाई उम्र 50 वर्ष जो चटाई बीन रही थी उसी के पास कलंगी बाई उम्र 60 वर्ष बैठी हुई थी दोनों की टांगी से मार कर हत्या कर दी कुछी दूरी पर सित हैंड पंप से पानी भर रहे ललकी नगेसिया साथ वर्ष और उसकी चार साल की नाबालिक नतिनी को भी मार दिया उसी हैंड पंप के पास खेल रही तीन वर्ष यह बालिका को भी उसने टांगी से मार कर हत्या कर दी इसके बाद आरोपित पांडू रामपडोस के ललसाय नगेसिया के घर में गुश गया और वहाँ पर सीता मुनी 25 वर्ष उसकी दो वर्षिय पुत्री को सोते हुए अवस्था में मार डाला कुछी दूरी पर खेल रही दस वर्ष एवं तीन वर्ष की दो बाली काउं की भी उसने हत्या कर दी किसी तरह गाउवासी एकत्र हुए और हिमत जुटा कर हत्यारे को पकड़ लिया इसकी सूचना सामरी थाना को दी गई पुलिस ने अभी युक्त के पास से कपड़ा और टांगी बरामत कर ली सामरी पुलिस ने जाच के बाद मामला न्यायाल्य में प्रस्तुत किया संपूर्ण गवाहों एवं बयानों के आधार पर विद्वान न्यायदीश शैलेश अच्छियूत पटवर्धन ने फैसला सुनाते हुए कहा कि प्राण घह तक चोट पहुँचा कर निर्ममता से कई मासूमों की हत्या कारित कर जगन ने अपराध कार्य किया गया है और उपिद्वारा असाय महिलाओं जो घर में सो रही महिला एवं सारवजिनिक स्थान पर खेल रही अबोध बालिकाओं को क्रूरता पूर्वक लोहे की टांगी से मारकर उनकी हत्या की गई है सुनवाई करते हुए कहा गया कि अभी युक्त का यह कृत्य अनैतिक असामाजिक विधी प्रतिकूल हृदय विदारक एवं वेदना पूर्ण है हत्या के प्रतक प्रतक अपराद हेतु धारा 302 के अंतरगत प्रतेक म्रतक के समबंध में कारित प्रतेक अपराद के आरोप हेतु दोश्च सिद्ध किया गया है समाचार एक्स्प्रिस की रिपोर्ट झाल झाल आसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बेल इकन को ख्लिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें घंने वाल